नासिक में हुआ दर्दनाक हादसा, ट्रक से टकराने के बाद बस में लगी भीषण आग, आग में झुलसने से 11 की मौत, मृतकों में 10 वयस्क और एक बच्चा शामिल। एयरफोर्स डे पर प्रधानमंत्री मोदी ने दी बधाई, देशवासियों को पीएम ने ट्वीट कर दी बधाई। पीएम ने कहा, राष्ट्र को सुरक्षित रखती है वायुसेना। सीएम योगी आदित्यनाथ का आज इंडियन रोड कांग्रेस कार्यक्रम 4 बजे कार्यक्रम में होंगे शामिल। केंद्रीय मंत्री गडकरी भी होंगे इस कार्यक्रम में शामिल। कांग्रेस अध्यक्ष बृजलाल खाबरी आज संभालेंगे पदभार। दोपहर 1 बजे खाबरी संभालेंगे पदभार। कांग्रेस के सभी प्रांतीय अध्यक्ष भी ग्रहण करेंगे पदभार। पीपीएस अफसरों के नाम पर लगी आईपीएस की मोहर। डीपीसी के बाद आईपीएस अफसर बनाए गए। प्रमोशन पाने वाले अफसरों के चेहरे पर खुशी की लहर। अमित मिश्रा, श्रवण कुमार सिंह समेत कई बने आईपीएस। लगातार 7वें दिन मुलायम सिंह यादव की सेहत में सुधार नहीं। मेदांता के आईसीयू में भर्ती है मुलायम, उन्हें वेंटिलेटर सपोर्ट पर रखा गया। डॉक्टरों ने दी जानकारी, नहीं दिख रहा दवा का असर, जीवन रक्षक दवाइयां दी जा रही। लखनऊ बीजेपी में आज होगी निकाय चुनाव पर बड़ी बैठक। बैठक में चुनाव में प्रत्याशी चयन, चुनाव प्रबंधन पर चर्चा, बूथ प्रबंधन, चुनावी रैली और चुनावी मुद्दों पर होगा मंथन। प्रदेश में 4 एक्सप्रेस वे पर चलेगी रोडवेज बसें। पूर्वांचल एक्सप्रेसवे और बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे समेत 4 एक्सप्रेसवे पर रोडवेज बस चलाने की मंजूरी। लखनऊ से गाजीपुर तक सीधे उपलब्ध होगी बस। इनकम टैक्स के लखनऊ के बड़े अफसर पर एफआईआर। सीबीआई ने आय से अधिक संपत्ति, भ्रष्टाचार के आरोप में लिखी एफआईआर। इनकम टैक्स के अपर आयुक्त अमित निगम पर एफआईआर। गाजीपुर जिले में 4 लेन हाईवे NH 31 के निर्माण को मिली स्वीकृति। केंद्रीय परिवहन राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने ट्वीट कर दी जानकारी। 1706.471 करोड़ की लागत से होगा हाईवे का निर्माण।